नमस्कार साथियों, मैं प्रशांत फिजिक्स वाला Teaching Wallah से बोल रहा हूं। आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं इस क्लास में। ये क्लास एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है जो डेवलपमेंटल psychology की है और milestone of milestones of development या बच्चों के विकास की अवस्थाएं क्या होती हैं और अलग-अलग अवस्थाओं में बच्चे किस तरह से डेवलप करते हैं, ग्रोथ और डेवलपमेंट क्या है, ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। और आप सभी लोग देख पा रहे होंगे कि ये क्लास आप सभी लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप यूपी टेट की तैयारी कर रहे हैं, super TET, D triple S B, KVS, Bharat में कहीं पे भी अगर आप टीचर बनने जा रहे हैं तो ये क्लास आप सभी लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसमें आज हम बहुत ही बेसिक लेवल की चीजें बताने वाले हैं, बहुत ही फंडामेंटल चीजें बताने वाले हैं जो आपके bal vikas manovigyan से संबंधित है साथियों। तो जल्दी से देर ना करते हुए साथियों यहां पे आते हैं और इसमें हम आज जो पढ़ने वाले हैं प्री नेटल स्टेज से लेकर के लगभग शैशवावस्था तक की जो अवस्था होती है, या प्री नेटल को जो है हम हिंदी में क्या कहते हैं, जन्म के पूर्व की अवस्था जो होती है। बच्चा जो है जन्म पूर्व जब तक वो विकसित होता है उसके बाद जो है यहां पे जन्म लेता है और जन्म के बाद यहां पे ये दोनों ही चीजों को हम कवर करेंगे और चाइल्ड किस तरह से अलग-अलग स्टेजेस में डेवलप होता है इसके बारे में भी आज हम बात करेंगे। और स्टेजेस की थ्योरी में जो है आपको दो महत्वपूर्ण जो है मनोवैज्ञानिकों के आधार पे मैं कॉन्सेप्ट बताऊंगा। जैसे आप सभी लोगों ने हरलॉक महोदय का जो है नाम सुना होगा, एलिजाबेथ हरलॉक ने कितने भागों में जो है bal vikas manovigyan को बांटा हुआ है। इसके अलावा जे एस रॉस महोदय ने यहां पे bal vikas को कितने भागों में बांटा हुआ है, आज हम इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं साथियों। चलिए तो जल्दी से आप सभी लोग जुड़ जाइए साथियों। आप सभी लोगों को नमस्कार, गुड इवनिंग और आप सभी लोगों को होलिका दहन की, होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। और इन्हीं शुभकामनाओं के साथ साथियों इस क्लास को हम प्रारंभ करते हैं, bal vikas manovigyan की ये क्लास, जिसमें हम विकास की अवस्थाओं के बारे में एक बहुत ही महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट बताने वाले हैं, जिससे आपका bal vikas की अवस्थाओं से संबंधित सारा कॉन्सेप्ट आज इस क्लास में क्लियर हो जाएगा साथियों। जैसा आप सभी लोगों को मैंने पहले भी बताया हुआ है कि आप सभी लोगों को यहां पे हम थ्योरेटिकल क्लास भी लेकर के आएंगे और बाद में हम आपको क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कराएंगे, इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज भी लेकर के आएंगे, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स कह रहे थे कि हमें थोड़ा थ्योरीज भी पढ़ना है, कॉन्सेप्ट वाइज भी चीजों को पढ़ना है, तो इसलिए ये सभी क्लासेस हम शाम को आठ बजे cdp bal vikas manovigyan में कॉन्सेप्ट के हिसाब से ये सभी क्लासेस आप सभी लोगों के लिए लगातार लेकर के आ रहे हैं। तो एट पीएम का जो टाइम है साथियों आप सभी लोगों के लिए cdp की क्लास रेगुलर आपको यहाँ पे मिलती रहेगी फिजिक्स वाले Teaching Wallah पे। Bal vikas manovigyan की जो अवस्थाएं हैं इसके अंदर साथियों हम आते हैं और यहाँ पे जो है विकास से जो है प्रारंभ होता है कि bal vikas क्या होता है, बच्चे विकसित कैसे होते हैं। तो यहाँ पे अगर हम मॉडर्न परिभाषाओं के आधार पे देखें, जो आधुनिक परिभाषाएं हैं, तो मनोवैज्ञानिकों ने जो निचोड़ निकाला है कि इसको हम मुख्यतः bal vikas को तीन भागों में जो है बांटते हैं। लेकिन अगर हम देखें कि साथियों वैसे अलग-अलग जो विचार है मनोवैज्ञानिकों का, आप जीन पियाजे की बात कर लीजिए, आप एरिक एरिक्सन की बात कर लीजिए, सिगमंड फ्रायड की बात कीजिए, रॉस की कीजिए, हरलॉक महोदय की कीजिए, जोन्स की कीजिए, अलग-अलग मनोवैज्ञानिक अलग-अलग बातें बताते हैं कि बच्चों का विकास का क्रम क्या होता है। साथियों यहाँ पे जो है विकास जो है एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसके अंदर वृद्धि और विकास दोनों चीजें शामिल करते हैं। बच्चे का वृद्धि भी हो रहा होता है, उसे भी हम विकास कहते हैं, और वृद्धि और विकास जो होता है यहाँ पे दोनों में को अंतर समझने के लिए जो है हम वृद्धि को अलग समझते हैं और विकास को अलग समझते हैं। लेकिन ओवरऑल जो है हम यहाँ पे विकास की बात करते हैं कि बच्चे का विकास क्या होता है। थोड़ा सा मैं जल्दी से जो है आपको वृद्धि और विकास में एक डिफरेंस बता दूं कि चाइल्ड का जो ग्रोथ होता है और चाइल्ड का जो विकास या डेवलपमेंट होता है, दोनों में क्या डिफरेंस है। वृद्धि को जो है साथियों यहाँ पे हम ग्रोथ के नाम से जानते हैं और विकास को जो है हम यहाँ पे इंग्लिश में डेवलपमेंट के नाम से जानते हैं। साथियों यहाँ पे जो है आप लोग देखेंगे, सबसे पहले अगर हम वृद्धि की बात करें तो बच्चे का जो वृद्धि होता है या किसी मनु-, मनुष्य का वृद्धि होता है, इसके अंदर जो है हमारी हड्डियों के अंदर विकास होता है, हमारी जो है मांसपेशियों के अंदर जो है एक विकास होता है और एक वृद्धि होती है। मांसपेशियां जो है धीरे धीरे क्रमशः जो है इनके वजन में वृद्धि होती है, इनके वॉल्यूम में, इनके मास में, इनके डेंसिटी में जो वृद्धि होती है, ये वृद्धि कहलाती है। वृद्धि का मतलब जो हमारी बॉडी का साइज होता है, इसके आकार प्रकार में जो है वृद्धि होती है, मतलब हमारा वजन बढ़ता है, हमारी ऊंचाई बढ़ जाती है, ये सब जो है वृद्धि का कॉन्सेप्ट माना जाता है। और अगर हम विकास की बात करें तो विकास में जो है किसी तरह की ग्रोथ की संकल्पना नहीं आती है, बल्कि विकास जो है एक अनवरत या निरंतर चलते रहने वाली प्रक्रिया है जो सदियों से चलती आ रही है। जब से धरती का निर्माण हुआ है तब से विकास चलता हुआ आ रहा है और आगे भी चलता ही रहेगा। ये अनस्टॉपेबल होता है, निरंतर चलता रहता है, कभी रुकता नहीं है। अगर मैं वृद्धि की बात करूं साथियों यहाँ पे, तो वृद्धि जो है एक निश्चित समय के बाद जो है स्टॉप हो जाती है, लेकिन विकास स्टॉप नहीं होता है। जन्म के पूर्व से जो आज हम चर्चा करने वाले हैं, गर्भावस्था के दौरान जिस दिन बच्चे का पहले दिन निर्माण होता है तब से विकास चलता रहता है, जन्म के बाद और पूरे जीवन चलता रहता है। यहां पे साथियों अगर हम वृद्धि की बात करें तो वृद्धि को जो है हम यूनिट में माप सकते हैं, वृद्धि को जो है हम इकाई में माप सकते हैं।
और विकास जो है इसको इकाई में नहीं मापा जा सकता है, इसको सिर्फ तुलनात्मक तरीके से जो अध्ययन किया जा सकता है। और वृद्धि जो होती है इसको हम मात्रा में देख सकते हैं साथियों। वृद्धि के साथ जो है क्वालिटी वर्ड आता है। क्वालिटी का मतलब एक फीट, दो फीट, एक किलो, दो किलो, ये क्या होता है, वृद्धि का संकेत होता है। लेकिन अगर हम विकास की बात करें तो ये जो है गुणों में देखते हैं और इसकी जो है हम संकल्पना जो है क्वालिटी के अंदर करते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि भाई क्वालिटी का विकास क्या होता है, गुणों में हम कैसे विकास को देख सकते हैं। विकास के गुण होते हैं, जैसे मैं आपको बोलूं कि कोई भी बच्चा बहुत ज्यादा ईमानदार है या आप बहुत ज्यादा ईमानदार हैं। अब ये ईमानदार जो है क्या है, इंसान की क्वालिटी है। इसको किसी यूनिट में हम नहीं माप सकते कि कौन कितनी मात्रा में एक किलो ईमानदार है कि दो किलो ईमानदार है, एक मीटर ईमानदार है कि दो मीटर ईमानदार है, हम नहीं कह सकते। मतलब गुणों को जो है सीधे सीधे मापन नहीं किया जा सकता है। गुणों को जो है यहां पे हम सिर्फ और सिर्फ तुलना कर सकते हैं कि यहां पे पहले ज्यादा था, अब थोड़ा और ज्यादा हो गया है, पहले कम था, अब जो है और कम हो गया है। इस तरह से हम एक कंपैरेटिव स्टेटमेंट जो है देते हैं। ये डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट होता है। ये सभी चीजें मैंने आपको एक बात बताई। अब एक दूसरी इंपॉर्टेंट बात बता दूं, ये तो आप लोग जानते हैं, और तीसरी जो इंपॉर्टेंट बात जो है उससे और आगे की बात बता दूं, यहां पे जो वृद्धि होती है ये सभी चीजें जो है आपके विकास का ही हिस्सा माने जाते हैं। वृद्धि और विकास एक ही सिक्के के दो पहलू होते हैं। वृद्धि भी विकास का एक छोटा सा हिस्सा होता है, लेकिन हम अलग-अलग किताबों में जो है जब हम विकासात्मक मनोविज्ञान की बात करते हैं तो हम वृद्धि और विकास को पढ़ते हैं, इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि हमें दोनों में अंतर पता चल सके। दरअसल चीज एक ही है, बातें एक ही हैं दोनों, वृद्धि और विकास जो है वो विकास का ही हिस्सा माना जाता है। विकास के अंदर जो है हमारी शारीरिक विकास आती है। अगर हम विकास के एस्पेक्ट्स की बात करें, विकास के गुणों की बात करें, तो विकास के अंदर जो है हमारे शरीर का विकास आता है, हमारा मेंटल डेवलपमेंट आता है, बच्चे के भाषा का विकास आता है, बच्चे के संज्ञान का विकास आता है, बच्चे के संवेग का विकास आता है। हर तरह का जो विकास है ये विकास के कॉन्सेप्ट के अंदर आता है। इवन सामाजिक विकास भी बच्चे के विकास के कॉन्सेप्ट के अंतर्गत आता है। आज का टॉपिक है साथियों, यहाँ पे जो है हम आप सभी लोगों को जो है यहाँ पे स्टेजेस ऑफ चाइल्ड डेवलपमेंट में प्री नेटल से जो है यहाँ पे बर्थ तक की बातें हम करेंगे, या इन्फेंसी तक की जो है बातें हम आपको बताने वाले हैं। प्री नेटल फेज क्या होता है, बर्थ फेज क्या होता है, तो थोड़ा सा मैं आप सभी लोगों को एक पिक्चर के माध्यम से यहाँ पे बताना चाहता हूं। और साथियों यहाँ पे जो है जिस दिन गर्भ धारण करता है या गर्भावस्था के दौरान जिस दिन कंसीव करता है बच्चा, उस दिन जो है आप देखेंगे लगभग दो सप्ताह तक, यहाँ पे जो है दो सप्ताह तक की जो अवस्था होती है, ये अवस्था जो है जर्मिनल अवस्था कहलाती है। और यहाँ पे एक तरह से जाइगोट का निर्माण होता है, मतलब दो सप्ताह तक जो है यहाँ पे जाइगोट के निर्माण की प्रक्रिया में आपने देखा होगा स्पर्म और ओवम के मिलने से जो है यहाँ पे जाइगोट या बच्चे का निर्माण होता है और दो सप्ताह तक जो है ये जर्मिनल फेज कहलाता है। बहुत ही सरल भाषा में, सिंपल भाषा में बताऊंगा जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है। इसके बाद जो है बच्चा जो है यहाँ पे ग्रो करना शुरू होता है और तीन सप्ताह से लगभग आठ सप्ताह तक यहाँ पे जो है ये जो अवस्था होती है ये एम्ब्रियोनिक अवस्था होती है, या इसको हम भ्रूण अवस्था के नाम से जानते हैं। साथियों, आप सभी लोगों के लिए मैं अलग से वीडियो भी बनाने वाला हूं। इसमें बहुत सारी चीजें जो है हमारे भ्रूणावस्था से संबंधित होती हैं, इसमें बहुत सारे लीगल राइट्स भी आते हैं, इसमें इसके अंदर बहुत सारे एबॉर्शन के लॉ भी आते हैं। पूरी दुनिया में जो है इसके ऊपर फीमेल फेटिसाइड के भी बहुत सारे केसेस भी आते हैं। बहुत सारे लोग जो है आ, बच्चे को जो है वो मार देते हैं या बेबी गर्ल को मार देते हैं, तो उसमें कौन सी अवस्था होती है जहां लोग पहचान करते हैं, लिंग परीक्षण करके मार देते हैं, ये सभी चीजें कानूनी रूप से वैध भी हैं और बहुत सारे लोग दुनिया में करते भी हैं, पढ़े लिखे लोग भी इस तरह के अवैध कार्य भी करते हैं। तो यहाँ पे साथियों मैं मैसेज देना चाहता हूं कि आप सभी लोग को यहाँ पे अवेयर रहना है, जागरूक रहना है, किसी भी तरह का फीमेल फेटिसाइड से अवेयर करें, जागरूक करें, जो है यहाँ पे किसी भी तरह का जो है हत्या ना करे, भ्रूण हत्या नहीं होनी चाहिए समाज के अंदर। तो यहाँ पे ये चीज समझना जरूरी है। अब हम थोड़ा और आगे आते हैं साथियों, तीन से आठ वीक की जो अवस्था होती है एम्ब्रियोनिक अवस्था होती है। अब जो है भ्रूण का विकास होता है, धीरे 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 जो है उसका डेवलपमेंट होता है और उस डेवलपमेंट में जो है उसके सिर का निर्माण, उसके स्टमक का निर्माण, एब्डोमेन का निर्माण ये प्रारंभ हो जाता है। और आप लोगों के एग्जाम में जो सवाल पूछा जाता है कि सबसे पहले जो है बच्चे का क्या विकसित होता है, तो यहाँ पे सिफेलो काउडल डेवलपमेंट आता है। जन्म के समय जो है जिस दिन बच्चा कंसीव करता है, गर्भावस्था के दौरान जिस दिन बच्चा जो है कंसीव करता है या गर्भ धारण करता है, सबसे पहले जो है बच्चे के सिर का निर्माण होता है, हेड का निर्माण होता है, जिसको हम हेड टू टो का निर्माण कहते हैं या सिफेलो काउडल डेवलपमेंट के नाम से जानते हैं। इसके बाद एम्ब्रियोनिक अवस्था के बाद जो है यहाँ पे फेटल अवस्था या फेटस का निर्माण होता है और यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे नौ सप्ताह से लेके जन्म तक लगभग पूरा नौ महीने तक जो है यहाँ पे फेटल या बच्चे का जो है यहाँ पे पूरा एक तरह से थॉरोली निर्माण होता है। और इस निर्माण की प्रक्रिया में बच्चा लगभग छह महीने का हो जाता है, तो वो जो है पूरा विकसित हो जाता है छह से सात महीने में, और बच्चे का हेड भी पूरा डेवलप हो जाता है और वो माता का जो है हृदय की धड़कनें भी महसूस कर सकता है। यहाँ तक कि बच्चे गर्भावस्था के दौरान जो है आवाज भी महसूस करते हैं। जैसे आप लोगों ने अभिमन्यु की बात सुनी होगी, अभिमन्यु ने जो है महाभारत की लड़ाई में जब वो गर्भावस्था के दौरान थे तो उनके मम्मी को कहानी जो सुनाई गई थी, अभिमन्यु को भी वो कहानी याद थी और महाभारत की लड़ाई में उस समय की कहानी को उन्होंने याद किया। ये सारी बातें मैं इसलिए बता रहा हूं कि बच्चे के विकास के अंदर जो है सिर्फ उसके बॉडी का ग्रोथ नहीं हो रहा है, बच्चे आप बल्कि आप देख सकते हैं गर्भावस्था के दौरान भी बच्चे का मेंटल डेवलपमेंट हो रहा है, मानसिक विकास भी हो रहा है, एक तरह से सोचने का विकास, महसूस करने का विकास, संवेदनाओं का विकास भी यहाँ पे चल रहा है। इसके बाद बच्चे का जो है जन्म होता है और जन्म के बाद जो है और जन्म के पूर्व जो है यहाँ पे दो तरह के शब्दों का जो है नाम लिया जाता है। एक जो नाम होता है साथियों, जन्म के पूर्व की अवस्था जो होती है, कई बार आपके एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि जन्म के पूर्व की जो अवस्था होती है इसका नाम क्या होता है और जन्म के बाद की अवस्था का नाम क्या होता है। तो जन्म के पूर्व की जो अवस्था होती है इसको इंग्लिश में प्री नेटल फेज के नाम से जानते हैं, जिसको हम जन्म पूर्व अवस्था, प्री नेटल जो बेबी होता है वो जन्म के पूर्व होता है। इसके बाद जो है पोस्ट नेटल जन्म जब लेता है बच्चा तो यहाँ पे एकदम जो बच्चा एकदम एकदम बिल्कुल नया बच्चा होता है, लगभग 24 घंटे तक का बच्चा है या एक सप्ताह तक का बच्चा है, तो यहाँ पे जो है नियोनेटल का नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं? नियोनेटल फेज का बच्चा होता है जो जन्म के बाद या बिल्कुल जन्म के तत्काल बाद का बच्चा होता है। तो ये जो है दो शब्दों का जो है इस्तेमाल आपके एग्जाम में पूछा जाता है। अब थोड़ा सा और आते हैं आगे वाले चरण में, और यहां पे जो है मनोवैज्ञानिकों के अनुसार जो अवस्थाएं हैं उसके बारे में आपको मैं चर्चा करने जा रहा हूं। यहां पे रॉस महोदय के अनुसार जो है यहां पे हम देखेंगे अवस्थाएं कितने अवस्थाओं में जो है बांटा गया है। उसके पहले जो है रॉस महोदय या एलिजाबेथ महोदय के आ, जो है वर्गीकरण के ऊपर जाने के पहले जो है मैं आप लोगों को यहाँ पे तीन मुख्य अवस्थाओं के बारे में बता दूं कि बच्चे का जो विकास होता है वो तीन मुख्य चरणों से होकर गुजरता है, जिसमें जो है यहाँ पे एक तो इन्फेंसी स्टेज होता है, जन्म के पूर्व का देख लिया, इन्फेंसी स्टेज होता है जिसमें जन्म से लेकर के दो वर्ष तक की अवस्था होती है। इसके बाद इन्फेंसी के बाद जो है चाइल्डहुड की अवस्था होती है। चाइल्डहुड की जो अवस्था होती है इसमें दो साल से ग्यारह साल की अवस्था होती है। और तीसरी जो अवस्था होती है जिसको आप एडोलेसेंस स्टेज कहते हैं, एडोलेसेंस स्टेज जो होती है किशोरावस्था, यहाँ पे ग्यारह से लेकर के अट्ठारह साल तक की होती है। मुख्यतः जो है मनोवैज्ञानिक या आधुनिक जो मनोविज्ञान है, आधुनिक साइंस, इसे तीन भागों में कैटेगराइज करती है, लेकिन अलग अलग मनोवैज्ञानिकों के आधार पर जो है इसका वर्गीकरण अलग अलग है। जैसे आप रॉस महोदय के अनुसार बाल विकास की अवस्थाओं को देखेंगे तो यहाँ पे जो है शैशवावस्था एक से पांच वर्ष है, बाल्यावस्था पांच से बारह वर्ष है, किशोरावस्था बारह से अठारह है और प्रौढ़ावस्था जो है अठारह वर्ष से ऊपर। अगर एग्जाम में पूछ ले कि रॉस महोदय के अनुसार विकास की अवस्थाएं क्या है या रॉस महोदय के अनुसार बाल्यावस्था की अवस्था क्या है, किशोरावस्था की अवस्था क्या है, तो आपको जो है रॉस के अनुसार वर्गीकरण बताना पड़ेगा। इतना ही नहीं, अब थोड़ा सा और आगे आते हैं। एलिजाबेथ हरलॉक महोदया जो है विकास की अवस्थाओं के बारे में क्या कहती हैं। विकास को जो है एलिजाबेथ हरलॉक जो है वह टोटल ग्यारह भागों में बांटती है। वो ग्यारह भाग कौन है? क्योंकि एलिजाबेथ हरलॉक जो महोदया है वो दुनिया की एक बहुत बड़ी जो है साइकोलॉजिस्ट है और बाल विकास मनोवैज्ञानिक के तौर पे जानी जाती है। एलिजाबेथ हरलॉक महोदया कहती है जो bal vikas है, जीवन का जो विकास होता है, बच्चा जो विकसित करता है वह जो है मैच्योरिटी और एक्सपीरियंस के परिणाम स्वरूप जो है डेवलप होता है। तो विकास जो है वह मैच्योरिटी प्लस एक्सपीरियंस का एक बहुत बड़ा यहां पे हिस्सा माना जाता है। अनुभव और परिपक्वता के बाद हमारे लर्निंग में विकास होता है, हमारे अंदर ओवरऑल डेवलपमेंट होता है और हम पुरानी लर्निंग को अपडेट करते हैं, पुरानी जो हमारे अधिगम है उसको हम अपडेट करते हैं। ये हरलॉक महोदया कहती हैं। आपके एग्जाम में यहां से भी सवाल पूछा गया, कौन से ऐसे मनोवैज्ञानिक है जो परिपक्वता और अनुभव की बात करती है? कौन से ऐसे मनोवैज्ञानिक है? कहते हैं कि बच्चा जब आगे सीखता है तो पुराना सीखना जो है अपडेट हो जाता है और नई स्किल्स, नए अपडेशन में आता है, नए गुणों को सीखता है। यह हरलॉक महोदय ने bal vikas manovigyan के अंदर परिभाषित किया। आइए मैं देखता हूं साथियों, यहां पे हम लोग देखते हैं एलिजाबेथ हरलॉक महोदया जो है इन ग्यारह भागों में किस तरह से जो है बांटती है। इसी तरह से हरलॉक के अलावा भी हम आपको एरिक्सन के बारे में भी बताऊंगा। एरिक्सन का अगला अध्याय लाऊंगा जिसमें मैं आपको आठ अलग अलग अवस्थाओं के बारे में भी चर्चा करके बताऊंगा कि वो आठ अलग अलग अवस्थाएं किस तरह से मनोसामाजिक विकास का परिचायक है। आइए देखते हैं हरलॉक महोदय के अनुसार इन्होंने जो है पहली अवस्था जो है गर्भावस्था के बारे में बताया, प्रेगनेंसी अवस्था और गर्भधान से लेकर के जन्म तक की जो अवस्था होती है ये गर्भावस्था की अवस्था मानी जाती है। इसके बाद जो है शैशवावस्था, जन्म से जो है दो सप्ताह तक, देख सकते हैं जन्म से लेकर टू वीक्स तक जो है शैशवावस्था है। और इन्होंने उत्तरकालिक शैशवावस्था की भी बात बोली है, जो तीसरे सप्ताह से लेकर के दो वर्ष तक की अवस्था तक का बच्चा माना जाता है। तीसरे सप्ताह से लेकर दो वर्ष का बच्चा जो होता है वह उत्तरकालिक शैशवावस्था का होता है। इसके बाद पूर्व बाल्यावस्था तीसरे वर्ष से लेकर के छह वर्ष तक यहाँ पे होता है। और पूर्व बाल्यावस्था आप लोग जानते हैं नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अनुसार जब बच्चा तीन साल का हो जाता है तो उसको प्ले स्कूल में या आंगनवाड़ी में भी जाना पड़ता है। और यहाँ पे जो है आप लोग देख सकते हैं तीसरे वर्ष से छह वर्ष तक का पूर्व बाल्यावस्था की अवस्था मानी जाती है।
इसके बाद उत्तरकालिक बाल्यावस्था जो है पोस्ट चाइल्डहुड सात वर्ष से लेकर के बारह वर्ष तक की अवस्था है और लगभग सात से बारह या छह से लेकर ग्यारह साल की अवस्था उत्तरकालिक बाल्यावस्था की अवस्था मानी जाती है। इसके बाद वयः संधि जो है ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉल माना जाता है, जिसको हम यहाँ पे प्यूबर्टी स्टेज माने मानते हैं। वयः संधि का मतलब होता है ना तो वो किशोर है और ना तो वो बाल्यावस्था का बच्चा, दोनों के बीच में, मतलब उत्तरकालिक बाल्यावस्था का अंत हो रहा है और किशोरावस्था की शुरुआत हो रही है। वयः संधि है, एक संधि की अवस्था है जहां से दो अलग अलग चीजें कनेक्ट हो रही हैं और ये जो है वयः संधि जो है बारह से चौदह वर्ष जो है मानी जाती है। इसके बाद पूर्व किशोरावस्था जो है प्री एडोलेसेंस स्टेज तेरह वर्ष से लेके सत्रह वर्ष तक का अवस्था माना जाता है और उत्तरकालिक किशोरावस्था जो है अट्ठारह से लेकर के इक्कीस साल तक है। प्रौढ़ावस्था मतलब प्रौढ़ावस्था एडल्टहुड की जो है इक्कीस से चालीस साल है और मध्य अवस्था जो है मिडिल एज इकतालीस से साठ साल है और वृद्धावस्था जो है साठ वर्ष से लेके मृत्यु पर्यंत तक। तो इस तरह से जो है एलिजाबेथ हरलॉक महोदया ने यहाँ पे bal vikas की अवस्थाओं को यहाँ पे मुख्य भागों में ग्यारह भागों में बांटा। अब यहाँ पे एक दो बातें और मैं आपको बता देता हूं जो स्टेजेस से रिलेटेड है, क्योंकि आज हम bal vikas manovigyan के स्टेजेस के बारे में, जन्म के आसपास की अवस्थाओं के बारे में समझ रहे हैं। यहाँ पे साथियों जब हम बात करते हैं तो एक तो इन्फेंसी स्टेज आता है। इन्फेंसी को जो है यहाँ पे हम शिशु अवस्था या शिशु के नाम से जानते हैं। जन्म से जो है दो साल तक का जो है बच्चा यहाँ पे माना जाता है। अब हम दूसरे पे आते हैं जिसको हम चाइल्डहुड की अवस्था कहते हैं, जिसको हम बाल्यावस्था की अवस्था कहते हैं। बाल्य जो अवस्था होती है साथियों, यहाँ पे इसको दो भागों में बांटा जा सकता है, जहां से आपके एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं, प्री चाइल्डहुड और यहाँ पे लेटर चाइल्डहुड। प्री चाइल्डहुड जो होता है यहाँ पे एक तरीके से आप देखेंगे दो से लेके छह साल तक की अवस्था मानी जाती है, जो कॉमन एक्सेप्टेबल है, आपके एग्जाम में ज्यादातर पूछा जाता है। और लेटर चाइल्डहुड जो है छह से लेके ग्यारह साल तक माना जाता है। यह बात तो आप सभी लोग जानते हैं। इसमें एक बहुत ही नया कॉन्सेप्ट, एक नई चीज भी कई बार आपके एग्जाम में पूछ ली जाती है, जिसको मध्य बाल्यावस्था कहते हैं। अब आप लोग मुझे यह बताइए कि मिडिल चाइल्डहुड जो होता है उसका स्टेज क्या होना चाहिए। भाई पूर्व का आपने समझ लिया और उत्तर का भी आपने समझ लिया, तो मिडिल चाइल्डहुड क्या होना चाहिए? मिडिल चाइल्डहुड का मतलब होता है कि इसको भी उत्तर के समकालीन माना जाता है। लेटर चाइल्डहुड या मिडिल चाइल्डहुड लगभग एक ही सिक्के के दो पहलू है। तो यहाँ पे मिडिल चाइल्डहुड भी लगभग छह से ग्यारह साल जाएंगे। एग्जाम में जो है ये दोनों ऑप्शन एक साथ नहीं पूछे जाते। मिडिल चाइल्डहुड या उत्तर चाइल्डहुड जो है एक साथ नहीं आता है और दोनों का लगभग एज समान माना जाता है।
वैसे एग्जाम में जैसा सवाल पूछे उसी के हिसाब से आंसर देना चाहिए आपको। अगर ये पूछता है कि मिडिल चाइल्डहुड की अवस्था क्या है और वो वहां पे ऑप्शन दिया हुआ है, उत्तरकालिक बाल्यावस्था भी लिखा हुआ है और मध्यकालिक भी है, तो मध्यकालिक में जो है मध्य और उत्तर के बीच में जो है या प्री और लेटर के बीच की जो अवस्था होगी वह मध्यकालिक बाल्यावस्था मानी जाएगी। अगर उत्तरकालिक का ऑप्शन नहीं होगा तो मध्यकालिक की अवस्था जो है 6 से 11 साल आपको बताना है। किताबों में जो है नॉर्मली मध्यकालिक का चर्चा नहीं होता है। इसके बाद जो है साथियों आगे आते हैं जिसको हम किशोरावस्था के नाम से जानते हैं। किशोरावस्था क्या होती है या यहाँ पे एडोलेसेंस स्टेज, इसके अंदर भी प्री एडोलेसेंस स्टेज होता है और लेटर एडोलेसेंस स्टेज आता है आपके एग्जाम में। यहां से भी सवाल पूछा जाता है। प्री का मतलब होता है कि करीब 11 साल से लेके 13-14 साल तक प्री चाइल्डहुड होता है, प्री एडोलेसेंस स्टेज होता है, और 14 साल से लेके 18 साल तक लेटर एडोलेसेंस स्टेज की अवस्था या उत्तरकालिक किशोरावस्था की अवस्था मानी जाती है। तो ये जो है साथियों जीवन के विकास की जो अवस्थाएं हैं, यहाँ पे मनोवैज्ञानिकों ने अपने अपने विचार जरूर दिए। जैसे कि मान लीजिए आप जीन पियाजे को पढ़ रहे हैं, तो जीन पियाजे जो है यहाँ पे शैशवावस्था को जो है सेंसरी मोटर स्टेज के अंदर बांटते हैं, सेंसरी मोटर स्टेज कहते हैं। और यहाँ पे जो है आ, जीन पियाजे जो है इसके बाद बाल्यावस्था को प्री ऑपरेशनल स्टेज, फिर इसी तरह से क्रमशः जो है फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज तक जाते हैं। अगर आप लोग यहाँ पे जीन पियाजे के अलावा जो है एरिक एरिक्सन को पढ़ेंगे तो एरिक एरिक्सन जो है पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में जो है इन अवस्थाओं को आठ अलग अलग भागों में बांटते हैं, पूरे जीवन को आठ अलग अलग भागों में बांटते हैं। और इसी तरह से सिगमंड फ्रायड को भी हम लोग पढ़ेंगे, इसी सेशन में फ्रायड के बारे में भी पढ़ेंगे। सिगमंड फ्रायड जो है साइकोसेक्सुअल स्टेज की बात करते हैं, मनोलैंगिक चरणों की बात करते हैं कि मनोलैंगिक जो चरण होते हैं उसके अंदर बच्चे का जो है पर्सनैलिटी कैसे डेवलप होता है। तो पर्सनैलिटी विकास के लिए पांच अलग अलग अवस्थाओं की बात करते हैं जो हम जल्दी ही सिगमंड फ्रायड के क्लास में पढ़ने वाले हैं। तो साथियों इस तरह से जो है स्टेजेस को लेकर के आप सभी लोगों को जो निचोड़ है मनोवैज्ञानिकों का, इसी के आधार पे एग्जाम में आंसर देना। क्योंकि आज की क्लास जो है bal vikas manovigyan की है। bal vikas manovigyan में हम आपको बिल्कुल बेसिक चीज बताने की कोशिश कर रहे हैं, जहां से आप सभी लोगों का बेस बिल्कुल क्लियर हो जाए। और बेस क्लियर होने के बाद जो है इसी पे जो है आप लोग बच्चे का संज्ञानात्मक विकास, बच्चे का भाषा विकास, बच्चे का सामाजिक विकास पढ़ते हैं। एग्जाम में जो सबसे ज्यादा बार सवाल पूछा जाता है कि विकास के अंदर जो है प्रमुख चीजें कौन सी शामिल होती है, या अगर हम डेवलपमेंट की बात करें तो बच्चे के डेवलपमेंट में मुख्य चीजें क्या-क्या शामिल होती है। तो चाइल्ड के जो डेवलपमेंट होते हैं इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है बच्चे का जो है कॉग्निटिव डेवलपमेंट या संज्ञानात्मक विकास जो है वो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। बच्चे का संज्ञानात्मक विकास या बच्चे का जो है मेंटल डेवलपमेंट या बच्चे का जो है बौद्धिक विकास जो है, ये जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। इसके बाद जो है एक और इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट माना जाता है जिसको हम इमोशनल डेवलपमेंट या बच्चे के संवेगों का विकास के नाम से जानते हैं। बच्चे का संवेगों का विकास होना चाहिए। इसके अलावा जो है उसके बॉडी या उसके शरीर का विकास या उसके फिजिकल डेवलपमेंट की हम बात करते हैं, जहां पे उसके बॉडी का विकास या शरीर का विकास होता है। इसके अलावा जो है एक और सबसे महत्वपूर्ण जो विकास होता है जिसको हम सोशल डेवलपमेंट के नाम से जानते हैं या बच्चे के सामाजिक सामाजिक विकास या सामाजिकरण के विकास के नाम से जानते हैं। ये जो चार जो डोमेन होते हैं ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण माने जाते हैं और इन्हीं चारों डोमेन्स के अंदर जो है बच्चे का जो है भाषा का विकास भी आ जाएगा, बच्चे का जो है मोटिवेशन का डेवलपमेंट, प्रत्यक्षीकरण का विकास, उसके अटेंशन का विकास, बहुत सारे मेमोरी का विकास, इंटेलिजेंस का विकास, बहुत सारे विकास जो है हम इसके अंदर कवर करते हैं। तो ये कुछ मुख्य विकास होता है जिसको हम विकासात्मक मनोविज्ञान में आने वाले समय में इसको गहराई में पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे, एक एक थ्योरीज को अलग से हम पढ़ेंगे। इमोशन के लिए हम इमोशन की थ्योरीज भी पढ़ेंगे, इमोशन की थ्योरीज से रिलेटेड कौन कौन से मनोवैज्ञानिक हैं उनको भी पढ़ेंगे। अगर हम कॉग्निटिव डेवलपमेंट की बात करें तो जीन पियाजे को पढ़ेंगे, जीरोम ब्रूनर को पढ़ेंगे, वाइगोत्स्की को पढ़ेंगे। और सोशल डेवलपमेंट क्या होता है, सामाजिक विकास के अंदर सामाजिकरण की प्रक्रियाएं क्या होती है, पहला सोशलाइजेशन कब होता है, सोशलाइजेशन में जो है द्वितीयक सोशलाइजेशन, प्राइमरी सोशलाइजेशन, तृतीयक सामाजिकरण क्या होता है या रीसोशलाइजेशन क्या होता है, ढेर सारी प्रक्रियाएं जो है सामाजिकरण में हम पढ़ते हैं। तो साथियों ये आज जो है एक बहुत ही फाउंडेशनल, एक बेसिक क्लास थी जिसमें हमें आप सभी लोगों को विकास के बारे में बताना था या विकास की अवस्थाओं से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट बातें आप लोगों को बतानी चाहिए जो विकास के लिए उपयोगी होती। तो इसी चरण में जो है हम अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों को पढ़ेंगे अगली क्लासेज में। शाम को आठ बजे हमारे साथ डेली जुड़े रहिए। फिजिक्स वाला Teaching Wallah पे cdp psychology की क्लास के लिए हम रेगुलर जो है आप सभी लोगों के साथ यहाँ पे आते रहेंगे। इसके अलावा जो है आप सभी लोग महापैक भी ले सकते हैं यहाँ पे हमारे ऐप पे जुड़ने के लिए, ऐप की क्लासेज के लिए। और यहाँ पे जो है आप सभी लोग यूपी टेट के लिए, सुपर टेट के लिए भी जुड़ सकते हैं, उसकी भी क्लासेज हम ला रहे हैं। केवीएस के लिए भी हम बैचेस लाएंगे, केवीएस का इंटरव्यू भी हम करवाने वाले हैं, तो उसका भी हम आपको अनाउंसमेंट करेंगे। सभी क्लासेज आपको लगातार मिलते रहेंगे, तो जुड़े रहिए साथियों हमारे साथ। फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। आप सभी लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं, होली की ढेर सारी शुभकामनाएं, होलिका दहन की ढेर सारी शुभकामनाएं। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम इस क्लास को यहीं पे वाइंड अप करते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you, thank you very much.